नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। लाखों बीमारियों की सिर्फ एक दवा, ये एक जड़ी जो आपके शरीर की बीमारियों से दिला देगी आपको हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी जड़ी बूटी के बारे में बताएंगे जो दोस्तों मिल तो बड़ी आसानी से जाती है, लेकिन है बहुत अधिक चमत्कारी। दोस्तों आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का एक कारगर इलाज है। दोस्तों आप सबसे मेरी विनती है कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे, और इसको लास्ट तक प्लीज देखिए। दोस्तों हम आज की इस वीडियो में जिस नुस्खे, जिस सामग्री की बात कर रहे हैं वह है दोस्तों कच्ची हल्दी। दोस्तों हम हल्दी पाउडर की बात नहीं कर रहे, आप ये बात ध्यान से देखिए, हम बात कर रहे हैं कच्ची हल्दी की। और दोस्तों आपने भी कच्ची हल्दी ही लेनी है इस नुस्खे के लिए। दोस्तों कच्ची हल्दी में सबसे ज्यादा एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट, एंटी फंगल गुण मौजूद होते हैं। ये तीनों ही गुण शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचाने का काम करते हैं। साथ ही कच्ची हल्दी में vitamin C, K, potassium, protein, fibre, calcium, iron, magnesium, copper, zinc, phosphorus, thiamine, riboflavin भी बहुत अधिक मात्रा में मौजूद होते हैं। और दोस्तों यदि हमारे शरीर को प्रॉपर रूप से वर्क करना है और शरीर की कार्य प्रणाली को प्रॉपर रूप से बनाए रखना है तो दोस्तों इन सभी चीजों की हमारे शरीर को जरूरत होती है। और दोस्तों एक कच्ची हल्दी के पास आपके शरीर की सभी जरूरत का सामान है। सिर्फ वजह है तो आपने इसके प्रयोग की विधि जानने की कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों चाहे आपको अपने शरीर की इम्यून पावर, रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाना हो तो उसमें भी कच्ची हल्दी बेहद अधिक कारगर है। दोस्तों चाहे आपको मोटापे को कंट्रोल करना हो, जिन लोगों का वजन बढ़ गया है उनके लिए कच्ची हल्दी एक वरदान की तरह का काम करती है, क्योंकि हल्दी में मौजूद कुरकुमिन मेटाबॉलिक सिंड्रोम जैसे हार्ट डिजीज, स्ट्रोक, मोटापा, डायबिटीज आदि बीमारियों को कंट्रोल करता है। कुरकुमिन शरीर का वजन और बॉडी मास इंडेक्स को कम करने में आपकी मदद करता है। मोटापा कम करने के लिए आप किसी डाइटिशियन से सलाह लेकर कच्ची हल्दी का सेवन कर सकते हैं या हमारे द्वारा बताए गए इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं, तो आपकी पेट की चर्बी मक्खन की तरह पिघल जाती है। यदि आपको डायबिटीज को कंट्रोल करना है तब भी कच्ची हल्दी आपके लिए वरदान है। यह इंसुलिन लेवल को कंट्रोल करती है। एक शोध के अनुसार कुरकुमिन ब्लड में ग्लूकोज लेवल को कम करने वाला होता है, इंसुलिन लेवल को भी सुधार सकता है। यदि आपको डायबिटीज है तब आपको कच्ची हल्दी का सेवन जरूर करना चाहिए। दोस्तों सर्दी खांसी हो, गले में खराश हो या आपकी छाती में जमा कफ हो, दोस्तों इन सब बीमारियों के लिए आप कच्ची हल्दी का सेवन शुरू कर दीजिए। और इसके लिए आपने रात में दूध में कच्ची हल्दी उबाल कर पीना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो asthma, ब्रोंकाइटिस, सर्दी खांसी, छाती में जमा कफ भी पिघल जाएगा और आपको इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों हमारा पेट हमारे शरीर की हर बीमारी का कारण बनता है। आप जिस मर्जी बीमारी का नाम लीजिए, उसका कहीं ना कहीं लिंक आपकी पेट से होता है। और दोस्तों, यदि हमारा पाचन मजबूत होगा तब हमें पेट की कोई बीमारी नहीं होगी, और जब पेट की कोई बीमारी नहीं होगी तब हमारा शरीर भी बीमारियों से मुक्त रहेगा, क्योंकि हमारा पाचन मजबूत होगा तो जो हम खाएंगे वो हमारे शरीर में लगेगा, हम उस चीज को ऑब्जर्व कर लेंगे, उसके गुण हमारे शरीर में लगेंगे, और यदि सभी गुण हमारे शरीर में लगेंगे तब हम हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे। दोस्तों, कुरकुमिन इसमें मौजूद होता है। कुरकुमिन में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण के कारण हमारा पाचन मजबूत होता है, पाचन से जुड़ी दिक्कतें दूर होते हैं, कब्ज, गैस और एसिडिटी से आपको आराम मिलता है। दोस्तों, कच्ची हल्दी आपके लीवर को भी मजबूत करने का काम करती है। और दोस्तों, हमारा लीवर हमारे शरीर की मशीन है। जैसे आप कार अगर आप चलाते होंगे, यदि कार का इंजन सही नहीं है, इंजन बैठ गया है, तो कार चलेगी नहीं, चाहे आपका इंटीरियर जितना मर्जी अच्छा हो, लेकिन यदि उसका इंजन बेकार है तो वो कार किसी काम की नहीं। दोस्तों, ऐसा ही है आपका शरीर। आपका शरीर जितना मर्जी शक्तिशाली हो, लेकिन यदि उसका इंजन यानी कि लीवर खराब है तो वो शरीर किसी काम का नहीं है। इसलिए आपको हल्दी का सेवन करना चाहिए, क्योंकि हल्दी से आपका इंजन मजबूत होगा, आपका लीवर मजबूत होगा, और जब आपका लीवर मजबूत होगा तब आपका शरीर हर तरह की बीमारी से लड़ पाएगा। दोस्तों, आपको लीवर से जुड़ी या आपके शरीर से जुड़ी कोई भी बीमारी नहीं होगी, चाहे आपको फैटी लीवर की समस्या या किसी भी प्रकार की लीवर से जुड़ी हर बीमारी में ये कारगर है। दोस्तों, कच्ची हल्दी का सेवन करके आप हर तरह के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं, चाहे वो जोड़ों का दर्द, घुटनों का दर्द, कमर, कंधे, हाथ, कलाई, गठिया का दर्द भी क्यों ना हो। दोस्तों, ये हर तरह के दर्द में कारगर है। sciatica या दबी नस की समस्या में भी बहुत कारगर नुस्खा है। आपने कच्ची हल्दी का हर रोज सेवन करना है हमारे द्वारा बताई गई विधि से। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने कच्ची हल्दी का प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों, आपने क्या करना है, पहले कच्ची हल्दी को लेकर अच्छी तरह से साफ कर लेना है, जैसे कि ये हमने कर लिया। अब इसको आपने कूट लेना है। अब आपने क्या करना है, एक गिलास दूध लेना है और उसको आग पर उबलने के लिए रखना है। उसमें आपने इस कच्ची हल्दी को कूट कर डाल देना है, जैसे कि हमने इसमें डाल दिया। आप इसमें एक चुटकी दालचीनी भी मिला दीजिए। और दोस्तों, आपने इस दूध को तीन उबाल दीजिए, अच्छी तरह से उबाल लीजिए। अब आपने इसका सेवन रात को सोते समय करना है। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तो आपको anidra की बीमारी का इलाज हो जाएगा, आपको अच्छी नींद आएगी, आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी, कोलेस्ट्रॉल की समस्या का इलाज होगा, दिल की बीमारियों के लिए बहुत कारगर नुस्खा है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करेगा, आपके शरीर को निरोगी बना देगा। तो दोस्तों, देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए, ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।